नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे हिस्ट्री चैनल history hub में। आज हम हिस्ट्री के कुछ एमसीक्यूज पढ़ेंगे। ये पहला सेट है, आने वाले नेट के एग्जाम को ध्यान में रखते हुए क्वेश्चंस बनाए गए हैं। इसमें मैं प्राचीन भारत, मध्यकालीन और आधुनिक भारत से पाँच पाँच प्रश्न कराऊंगा। और ये प्रश्न शुरू में आपको थोड़े से लग सकते हैं, थोड़े से ईजी होंगे, और जैसे जैसे ये सेट्स आगे बढ़ते रहेंगे, ये पूरी श्रृंखला मैं चलाऊंगा नेट के एग्जाम से पहले दस अक्टूबर को जो होने वाला है, तो धीरे धीरे प्रश्नों की जो डिफिकल्टी है उसका लेवल मैं धीरे धीरे इंक्रीज करता रहूँगा। पहला प्रश्न है, चार वेदों में से किस किस वेद में ऐतिहासिक घटना का वर्णन मिलता है हमको? जैसे हमें पता है चार वेद हैं, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद। तो उसमें से ऐतिहासिक घटना का वर्णन हमको केवल दो ग्रंथों में मिलता है, जो कि हैं ऋग्वेद और अथर्ववेद। सामवेद और यजुर्वेद में हमको कोई भी ऐतिहासिक घटना का वर्णन नहीं मिलता है। दूसरा प्रश्न है, रामायण का तमिल में अनुवाद कंबन के, कंबन ने किसके शासनकाल में किया? तो कंबन ने अनुवाद किया था रामायण का। पूछा जा रहा है किसके काल में किया, तो ये कोलुतुंग तृतीय के काल में किया है और ये एक चोल शासक है। और कई बार चोलों की वंशावली पूछी जाती है, मैंने यहाँ पे उनकी वंशावली लिख रखी है, मतलब क्रोनोलॉजी पूछी जाती है। शुरुआत में तो हमको पता है सबको कि राजराज चोल है, राजेंद्र चोल है, उसके बाद हमको नहीं आता था। तो ये जो क्रोनोलॉजी है, कई बार यहाँ से प्रश्न आते हैं नेट में, तो ये क्रोनोलॉजी दी हुई है, इसको आप नोट डाउन कर सकते हैं, याद कर सकते हैं, तो बहुत ही अच्छी बात है। बढ़ते हैं हम अपने तीसरे प्रश्न की तरफ। इनमें से किस किस इतिहासकार ने आर्यों का मूल निवास स्थान सब सिंधु प्रदेश माना है? बहुत सारी इसमें थ्योरीज हैं कि आर्य कहाँ से आए, उनका मूल निवास स्थान क्या था, कई सारी थ्योरीज इसमें से हमको देखने को मिलती हैं। तो उसमें से पूछा है कि सब सिंधु प्रदेश किसने माना है? L D Kalla, Sampurnanand, Gordon Childe और एसी दास। आंसर हमको कोड में देना है। इसमें संपूर्णानंद और एसी दास ये दो ऐसे इतिहासकार हैं जिन्होंने सब सिंधु प्रदेश माना है, और जबकि एल डी कल्ला है इन्होंने कश्मीर माना है। और यहाँ पे मैंने एक लिस्ट दे दी है, ब्रह्मर्षि देश गंगानाथ झा ने माना है। यहाँ से प्रश्न इस तरह से बन जाते हैं, कभी मैच द फॉलोइंग में, कभी कोट्स में आपसे पूछे जा सकते हैं। जैसे तिब्बत माना है दयानंद सरस्वती ने, बाल गंगाधर तिलक का हमको बहुत अच्छे से पता है, आर्कटिक क्षेत्र माना है, उन्होंने एक पुस्तक भी लिखी है आर्कटिक होम्स ऑफ आर्यंस। और इसी तरह से गॉर्डन चाइल्ड ने माना है दक्षिण रूस, यूक्रेन, मैक्स मुलर ने मध्य एशिया को माना है। तो यहाँ से प्रश्न इस तरह से बन जाते हैं और इसलिए इसको नोट डाउन कर लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। चौथा प्रश्न है, कौन से ब्राह्मण ग्रंथ में चौबीस बैलों वाले हल का उल्लेख मिलता है? जैमिनी, शतपथ, कौशितकी और तैत्तिरीय। तो इसका आंसर है दोस्तों शतपथ ब्राह्मण, और ये सबसे पुराना ब्राह्मण ग्रंथ है और सबसे बड़ा भी ब्राह्मण ग्रंथ इसको हम जानते हैं शतपथ ब्राह्मण को। ये किस वेद का ब्राह्मण ग्रंथ है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। कई बार प्रश्न यहाँ से पूछे जाते हैं, ऋग्वेद का कौन सा ब्राह्मण ग्रंथ है, या आपसे कोड में क्वेश्चन पूछेंगे, या एक तरफ वेद दे देंगे और एक तरफ आपको ब्राह्मण ग्रंथ दे देंगे, दोनों मैच द फॉलोइंग, इस तरह से प्रश्न यहाँ से बन जाते हैं।
पांचवा प्रश्न है, परिशिष्ट पर्वन जैन ग्रंथ के रचयिता हेमचंद्र किस चालुक्य राजा के दरबारी कवि थे? मूलराज द्वितीय, भीम प्रथम, सिद्धराज, अजयपाल। तो ये जो रचयिता हैं, ये जैन ग्रंथ के जो रचयिता हैं, ये गुजरात में सिद्धराज जो कि चालुक्य वंश के राजा थे, उनके दरबारी कवि थे ये। और इनके बारे में थोड़ा सा जान लेना बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हेमचंद्र। तो यह निश्चित तौर पे तो नहीं कहा जा सकता कि हेमचंद्र पहली बार पाटन कब आए थे। पाटन यानी गुजरात की जो राजधानी उस समय चालुक्य वंश की थी, सोलंकी वंश जिसको हम अच्छे से जानते हैं। तो चूंकि जैन भिक्षु आठ महीने तक भिखारी होते हैं और चतुर्मास चार मानसून महीने के दौरान एक स्थान पर रहते हैं, उन्होंने इस अवधियों के दौरान पाटन में रहना शुरू किया और अपने अधिकांश कार्यों का निर्माण वहीं किया। संभवतः 1125 के आसपास उनका जो परिचय है ये जयसिंह सिद्धराज से होता है, जो कि सोलंकी वंश के राजा हैं। और त्रिषष्टि त्रिषष्टिल का पुरुष चरित्र ये एक तिरसठ महान पुरुषों की जीवन जीवनी है, जो कि जैन दार्शनिक स्थिति को परिभाषित करने में सहायक 24 तीर्थंकरों और अन्य महत्वपूर्ण व्यक्तियों की शिक्षा संग्रह है, जिन्हें शलाका पुरुष कहा जाता है। शलाका पुरुष यानी कि जो महान व्यक्ति हैं उनको ये कहा जाता है। और इसी का परिशिष्ट कार्य है, यानी कि इसी का अपेंडिक्स है, जिसको हम परिशिष्ट पर्वन के नाम से जानते हैं। इसके अलावा इनके अन्य कार्य हैं अभिलाष चिंतामणि, जो कि एक शब्दकोश है, अलंकार चूड़ामणि और प्रमाण मीमांसा एक तर्क के ऊपर लिखी हुई ग्रंथ है। तो यहाँ से कई बार प्रश्न भी बनते हैं कि हेमचंद्र की कौन कौन सी इनमें से कार्य हैं, तो वो मैंने लिख दिए हैं, आप उसको याद कर सकते हैं, नोट डाउन कर सकते हैं। छठा प्रश्न है, मध्यकालीन में अब हम आ गए हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया पांच प्रश्न हमने कर लिए हैं एंशिएंट इंडिया के, अब हम मिडिवल इंडिया के करेंगे। तो तानसेन के ऊपर प्रश्न है। तानसेन जैसे कि हमको पता है कि अकबर का समकालीन है। तानसेन की विषय में गलत का चयन करना है हमको। पहला है, ये हरिदास के शिष्य थे, कंठ भरण विलास की उपाधि मिली थी इन्हें, ध्रुपद में इनकी महारत थी, या ये सभी सही है। अब एक मिनट के लिए आप ये वीडियो पॉज करके थोड़ी देर के लिए सोच सकते हैं कि इसका क्या आंसर होगा, और यदि आपका ये आंसर सही होता है तो आपकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही है। हालांकि इसका आंसर है ये सभी सही हैं, हरिदास के शिष्य थे, कंठभरण विलास की इनको उपाधि मिली थी और ध्रुपद गाने में ये इनकी महारत भी इनको हासिल थी। सातवां प्रश्न है मुगल अर्थव्यवस्था के ऊपर। मुगल अर्थव्यवस्था के विषय में गलत का हमको चयन करना है। पहला है, अकबर ने कश्मीर के रेशम को राज्य का संरक्षक दिया, संरक्षण दिया। दूसरा, अकबर ने व्यापार को बढ़ावा देने के लिए चुंगी कर हटा दिया। अबुल फजल के अनुसार अकबर के काल में 100 से अधिक कारखाने थे। और चौथा, अकबर ने मीना बाजार का निर्माण कराया। तो अकबर ने मीना बाजार का निर्माण नहीं कराया है, इसलिए गलत है। मीना बाजार का निर्माण कराया था हुमायूं ने, तो इसलिए ये मुगल अर्थव्यवस्था के लिए गलत हो जाता है। आठवां प्रश्न है, भास्कराचार्य की लीलावती का फारसी अनुवाद किसने किया था? तो ये फारसी अनुवाद हुआ है अकबर के समय में, जो कि फैजी ने किया था, भास्कराचार्य की लीलावती का फारसी अनुवाद। कई बार पूछा जाता है, क्योंकि बदायूनी हमको बहुत अच्छे से पता है, बहुत सारी चीज़ों को उन्होंने फारसी अनुवाद किया है, अब्दुल रहीम खाने खाना ने भी फारसी अनुवाद किया है, इसलिए यहाँ से थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाता है कई बार। तो भास्कराचार्य की लीलावती हमें याद रखनी है, फैदी ने किया है। इन सूफी मलफुजात में से कौन सा गलत सुमेलित है? एक तरफ हमको मलफुजात दी हुई हैं और एक तरफ उन सूफियों के नाम दिए हुए हैं। मलफुजात क्या होती है यह आप लोगों को पता होना चाहिए। मलफुजात जो है, जो सूफी संत हैं उनके जितने भी उपदेश हैं या जो उनकी वाणी है या उनकी जो शिक्षा है उसका संग्रह है, उसको हम मलफुजात कहते हैं। दलेल अल आरिफीन मोइनुद्दीन चिश्ती, फवायदुस सलिकीन बख्तियार काकी, फवायदुल फुआद निज़ामुद्दीन औलिया, अफजलूस अफजलूस शवाहिद फरीदुद्दीन गंज शकर। तो इसमें से लास्ट वाला जो है ये गलत है, क्योंकि जो लास्ट वाला है ये फरीदुद्दीन गंज शकर नहीं, अफजलूस शवाहिद भी निज़ामुद्दीन औलिया की ही मलफुजात है। और ये जो फवायदिस सलिकीन है ये बाबा फरीद ने लिखी थी, बख्तियार काकी की मलफुजात है। तो ये हमको कई बार राइटर भी पूछ पूछे जाते हैं, हालांकि मैंने इसमें बहुत सारे नहीं डाले, कोशिश करूंगा अगले लेक्चर में इनको सबको इंक्लूड कर दूं। दसवां प्रश्न है, बंगाल के इन शासकों को कालक्रम में लगाएं। पिछली बार नेट के क्वेश्चन में मालवा या गुजरात के शासक पूछे गए थे कालक्रम में लगाने के लिए, एक बार कश्मीर के भी आ चुके हैं। तो ये जो प्रांतीय राजवंश है वहां से कालक्रम में लगाने के लिए प्रश्न हर बार आता है, एक बार एक क्वेश्चन तो जरूर आता ही आता है। तो इस बार हो सकता है बंगाल या किसी और प्रदेश से पूछ लें, तो आप इसका थोड़ा सा अच्छे से अध्ययन कर लेना। यहाँ पे जो प्रश्न है इसमें चार नाम दिए हुए हैं, रुकनुद्दीन बरबक शाह, अलाउद्दीन हुसैन शाह, गियासुद्दीन महमूद और नुसरत शाह। तो इसमें जो रुकनुद्दीन बरबक शाह है वो सबसे पहले आ जाएगा चौदह सौ उनसठ से चौहत्तर तक, इसलिए इसके बाद आता है अलाउद्दीन हुसैन शाह, उसके बाद आता है नुसरत शाह और सबसे आखिरी में आएगा गियासुद्दीन महमूद। तो इसका आंसर हो जाएगा ए बी डी सी। ग्यारहवां प्रश्न है, अब हम आते हैं आधुनिक भारत में। हमने प्राचीन भारत के पांच कर लिए, मध्य भारत के पांच कर लिए, अब हम आधुनिक भारत के पांच प्रश्न देखेंगे। पहला प्रश्न है आधुनिक भारत का और आज का ग्यारहवां प्रश्न। एक कोट है और ये पूछा गया है कि ये किसका कथन है। कथन है कि सिपाही जन, जानता था, माफ कीजिएगा थोड़ा सा स्पेलिंग मिस्टेक हो गई है, जनता था नहीं है। सिपाही जानता था कि वह चाहे जितना कर्तव्यनिष्ठा दिखाए उसे अंग्रेज सैनिक के बराबर वेतन कभी नहीं मिलेगा। तीस वर्ष की कर्तव्यनिष्ठ सेवा भी उसे अंग्रेज अफसर का मातहत होने से बचा नहीं सकती। तो ये किसका कथन है? T R Holmes, L E R Rees, R C Majumdar या एस बी चौधरी। ये कथन है टी आर होम्स का और इन्होंने बहुत कुछ और भी कहा है धर्मांधों का ईसाइयों के विरुद्ध, ऐसा एल ई आर रीज ने बोला है, और बर्बरता और सभ्यता का युद्ध जो है वो टी आर होम्स ने बोला है। आर सी मजूमदार की भी एक पुस्तक है, मैं इसके ऊपर लेक्चर ले चुका हूँ अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में। और S B Chaudhary, S B Chaudhary की भी एक पुस्तक है civilian civil rebellion in Indian mutiny. तो इन्होंने कहीं ना कहीं सिविल रिबेलियन इसको बोला है। आर सी मजूमदार ने हालांकि इसको पूरा का पूरा सैनिक विद्रोह माना है, इसके ऊपर हम चर्चा कर चुके हैं, यहाँ से प्रश्न बन जाते हैं।
बारहवां प्रश्न है, भारत सरकार अधिनियम 1919 में प्रांतीय सरकार के कार्यों को आरक्षित और हस्तांतरित विषयों में विभाजित किया गया था। निम्नलिखित में से किसे आरक्षित विषयों की सूची में रखा गया था? तो दो जो उन्होंने विषय बनाए थे, आरक्षित और हस्तांतरित, यानी कि रिजर्व एंड ट्रांसफर्ड जो सब्जेक्ट्स बनाए थे, तो उसमें से पूछ रहा है कि आपसे जो रिजर्व पावर थी वो किसके, वो क्या क्या थी? रिजर्व पावर यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट के पास, यानी कि अंग्रेजों के पास। तो न्याय प्रशासन, स्थानीय स्वशासन, भू राजस्व या फिर पुलिस, यानी कि जस्टिस एडमिनिस्ट्रेशन या फिर स्थानीय स्वशासन जिसको हम लोकल सेल्फ गवर्नमेंट कहते हैं, भू राजस्व, लैंड रेवेन्यू और पुलिस। तो इसका आंसर दोस्तों हो जाएगा ए सी डी, यानी कि न्याय प्रशासन, भू राजस्व और पुलिस उन्होंने अपने अधीन रखा था। स्थानीय स्वशासन जो है वो उन्होंने हस्तांतरित किया था, यानी कि उसको आरक्षित नहीं रखा था। निम्नलिखित में से कौन हिंदू महिला स्कूल के सचिव के रूप में जुड़ा था, जिसे बाद में बेथ्यून महिला स्कूल के रूप में जाने जाने लगा? मतलब एक ऐसा हिंदू महिला स्कूल था, कौन उसके साथ जुड़ा था जिसको बाद में इस हिंदू महिला स्कूल को बेथून महिला स्कूल के रूप में जाना जाने लगा? तो ये थे ईश्वर चंद्र विद्यासागर। चौदहवां प्रश्न है, वेलेस्ली की सहायक संधि का इनमें से क्या उद्देश्य नहीं था? दूसरों के खर्च पे एक बड़ी स्थायी सेना रखना, भारत को नेपोलियन से सुरक्षित रखना, भारतीय राज्यों पर ब्रिटिश प्रभुसत्ता स्थापित करना, कंपनी के लिए एक स्थायी राजस्व का स्रोत बनाना। तो इसका आंसर कंपनी के लिए एक स्थायी राजस्व स्रोत बनाना होगा, क्योंकि इनका उद्देश्य कहीं से भी कंपनी के लिए स्थायी राजस्व का स्रोत बनाना नहीं था। हालांकि दूसरों के खर्चे पे, अच्छा कुछ विशेषताएं पहले मैं आपको बता देता हूँ। भारत में सहायक गठबंधन की योजना जो है इसको लॉर्ड वेलेस्ली ने सफलता से जरूर लागू किया, लेकिन ये जो शब्द है ये पहली बार फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले द्वारा पेश किया गया था और उन्हीं के द्वारा सबसे पहले प्रयोग किया गया था। अंग्रेजों के साथ सहायक गठबंधन में प्रवेश करने वाले एक भारतीय शासक को अपने स्वयं के सशस्त्र बलों को भंग करना पड़ा और अपने क्षेत्र में ब्रिटिश सेना को स्वीकार करना पड़ा। यानी कि ब्रिटिश सेना की एक टुकड़ी जो है वो सहायक संधि जिसने की है, जिस शासक ने, उसके राज्य में रहती थी और उसके सशस्त्र बलों को भंग कर दिया जाता था। भारतीय राज्य किसी अन्य विदेशी शक्ति के साथ कोई गठबंधन नहीं कर सकता था, यानी कोई अलायंस नहीं कर सकता था, कोई उनकी विदेश नीति अपना नहीं सकता था, यानी कि किसी दूसरे राज्य के साथ पीस ट्रीटी या फिर फ्रेंडशिप या फिर कोई वॉर डिक्लेयर नहीं कर सकता था। उन्होंने वस्तुतः अपनी सारी स्वतंत्रता खो दी और ब्रिटिश संरक्षित बन गए। भारतीय दरबार में एक ब्रिटिश रेजिडेंट भी रहता था, जैसे हैदराबाद के निज़ाम है वहाँ पे किर्कपैट्रिक, विलियम किर्कपैट्रिक रहता था। और इस तरह से बहुत सारे हमको नाम आते हैं, जैसे विलियम पामर, सॉरी पामर है। पामर जो है वो मराठा के राज्य में रेजिडेंट था, ब्रिटिश रेजिडेंट। तो उन्हें एक रेजिडेंट रखना पड़ता था, जो कि जो सेना होती थी ब्रिटिश की, उसका वो एक तरह से अधिकारी होता था, बड़ा अधिकारी। उन्हें ब्रिटिश सेना के भरण पोषण के लिए भी भुगतान करना पड़ा। यदि वह भुगतान करने में विफल रहते हैं तो उसके क्षेत्र का एक हिस्सा छीन लिया जाता था और अंग्रेजों को सौंप दिया जाता था। बदले में अंग्रेज किसी भी विदेशी हमले या आंतरिक विद्रोह के खिलाफ भारतीय राज्य की रक्षा करते थे।
इसका उद्देश्य फ्रांसीसियों के प्रभाव को समाप्त करना था। तो इसलिए मैं क्वेश्चन पे फिर से आता हूँ, फ्रांसीसियों के प्रभाव को समाप्त करना, इसलिए भारत को नेपोलियन से सुरक्षित रखना भी इसका एक उद्देश्य था। और भारतीय राज्यों पर ब्रिटिश प्रभुसत्ता इसलिए स्थापित हो रही है क्योंकि वहां पे जो सैन्य बल है वो ब्रिटिश का है और वो किसी से कोई ट्रीटी नहीं कर सकते। दूसरों के खर्चे पे एक स्थायी सेना रखी हुई है। खर्चा कौन कर रहा है? उसका जो खर्च आ रहा है सेना का वो कर रहा है भारतीय राज्य, जिसने सहायक संधि साइन की हुई है। और वो सेना है किसकी? वो ब्रिटिश की है। वक्त आने पर वो ब्रिटिशर्स का साथ देगी, ना कि उस राज्य का। पंद्रहवां प्रश्न जो आज का हमारा आखिरी प्रश्न है, उन्होंने मदीनी, गैरीबाल्डी, शिवाजी और श्री कृष्ण की जीवनी लिखी। कुछ समय अमेरिका में रहे और सेंट्रल असेंबली के लिए भी चुने गए। कौन है वो व्यक्ति? अरबिंदो घोष, बिपिन चंद्रपाल, लाला लाजपत राय या फिर मोतीलाल नेहरू? तो इसका आंसर है दोस्तों लाला लाजपत राय। और लाला लाजपत राय के बारे में थोड़ा सा बताता हूँ आपको। लाला लाजपत राय जो है वो भारत के अपने समकालीन राष्ट्रवादी नेताओं में सबसे विपुल लेखक थे। उनकी साहित्यिक गतिविधि तब शुरू हुई जब वे किशोरावस्था में थे और उन्होंने अपने जीवन के लगभग अंतिम दिन तक लिखना जारी रखा। पंजाबियों को नींद से जगाने और देशभक्ति के जोश से प्रेरित करने के लिए उन्होंने अंग्रेजी, हिंदी, उर्दू और अन्य महत्वपूर्ण कार्यों के अलावा मैजनी, गैरीबाल्डी, शिवाजी, दयानंद और श्री कृष्ण की जीवनी लिखी। उन्होंने यूएसए और जापान का दौरा किया, जहां वे भारतीय क्रांतिकारियों के संपर्क में रहे। इंग्लैंड में वह ब्रिटिश लेबर पार्टी के सदस्य भी बने। स्वतंत्रता आंदोलन में उनकी उत्कृष्ट भूमिका के सम्मान में उन्हें कलकत्ता अधिवेशन 1920 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष भी चुना गया। तो ये मेरा आज का लेक्चर था, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। हम मिलेंगे अपने अगले लेक्चर में, फिर से मैं लेके आऊँगा सेट नंबर टू जिसमें पंद्रह क्वेश्चंस होंगे और इससे थोड़ा सा उसका लेवल थोड़ा सा हाई होगा। तो मिलता हूँ आपसे अपने अगले लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।